नमस्कार आप देख रहे हैं दिमान टाइम्स मैं आपके साथ रंधिरा फिलाल आप मौझूद है उर्जा एस्टेडियम में और यहां पर सरदार पटेल जैन्ती पर क्रिकेट कप आयोजित करेंगे और जानेंगे कि यह जो सरदार पटेल की जैन्ती पर आयोजित पांच उन्हें किस तरह के फायदे हैं और क्या ऐसे आयोजन होने चाहिए या नहीं हम उन खिलाडियों से ही जानेंगे क्या इस बारे में वो कह रहे हैं ये जो सरदार पटेल की जैन्ती पर आयोजन हो रहा है इसे क्या लाव है आपको ऐसे feels is in here तो यहाँ बिलकुल होने चाहिए तो हम लोग के नहीं प्लेयर को मौका मिलता है तो हम बस वही है कि अच्छा परफॉर्म करना है मैं अमित राज फ्रम अंसुल क्रिकेट अडमी मैं सेल फृतिक फ्रम अंसुल क्रिकेट अडमी प्लस में परफॉर्म करने का मौका मिलता है और यह कुछ और विक लाड़ी हैं उनसे भी बात्चित करेंगे और जानेंगे कि ऐसे आयोजन का लाब आपको कैसे मिल रहा है आप किस एकेडमी से बिलॉंग करते हैं मैं तो मतलब टॉर्नमेंट खेल रहा हूं अनसुल क्रिकेट अडमी से वैसे मैं बिलॉंग करता हूं किर्केट अडमी पठान से और ऐसे टॉर्नमेंट का लाब मतलब अच्छे प्लेयर्स आते हैं पर खेलने के लिए और एक बड़िया ग्राउंड बिहार में ऐसे ग्राउंड काफी कम है और ऐसे ग्राउंड मिलता है तो काफी अच्छा लगता है खेलने के बाद और टॉर्नमेंट भी काफी अच्छा होता है इसके चलते हम लोगों बहुत अच्छा फील होता है किर्केट को लेकर यही है कि बिहार में ऐसे ग्राउंड बहुत कम है तो सरकार से यही गुजारिस रहेगी कि और सारे ग्राउंड बने और मतलब अच्छी फैसलेटित दी जाए हम लोगा क्या लगता है ऐसे आयोजनों का फायदा सिर्फ सिनियर्स खिलाडियों को है या फिर छोटे खिलाडियों को है इसूरी आँ स्व्ण को एक किस्पिरियन्स मिलता है मैच प्रक्टिपे जो हमें फायदा करता है ट्रेल मैचेज के लिए या बॉड मैचेज मैच cidade एसे आज़न को बढ़ा देना चाहिए ज्यादा से ज्यादा मैचेश कराना चाहिए तूर्णामेंट कराना चाहिए इसे क्या मांग होगी वही कि अच्छी सुईधा दे थोड़ा ग्राउंड और थोड़े बने जिससे हमें मैच खेलने के लिए परिसानी ना फिलहाल आप दि